हेलो एवरीवन एंड स्वागत है आपका हमारे चैनल की नई सीरीज के चौथे एपिसोड के अंदर, जहां मैं बात करूंगा इस Indica Vista की, जिसको मैं चला रहा हूं पिछले 11 साल से। 2,70,000 किलोमीटर गाड़ी को चला चुका हूं। एंड आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गाड़ी के Maintenance के बारे में, क्या चैलेंजेस रहे इस गाड़ी को मेंटेन करने में। एंड कुछ लोग कहते हैं कि टाटा का जो बुढ़ापा है ना, वो आपको झेलना पड़ता है बहुत मुश्किल तरीके से, तो कितना ख़राब रहा है इस गाड़ी का बुढ़ापा। एंड इस वीडियो को एंड तक देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ टिप्स मिल जाएंगे जनरल Maintenance को लेकर एंड कुछ टिप्स मिल जाएंगे टाटा कार्स को लेकर। मेरा नाम Gaganpreet सिंह, आप लोग देख रहे हैं Spare Wheel and let's begin.
You can have this feeling anytime you choose.
तो पहले कुछ theoretical बातें कर लेते हैं, फिर इस गाड़ी को प्रैक्टिकली देखेंगे। एंड मेरा मानना है गाड़ी और औरत आपको घर में तब लानी चाहिए जब आप उसको मेंटेन कर सकते हो। जोक्स अपार्ट, गाड़ी कोई भी हो एक्चुअल में Maintenance मांगती है। एंड मेरे को लगता है बहुत सारे लोग टाटा की गाड़ियाँ ये सोच के लेते हैं कि इनकी Maintenance कम है, लेकिन Maintenance कम होने का ये मतलब नहीं होता कि आप उसको मेंटेन करें ही ना। मुझे पूरा विश्वास है और पूरी उम्मीद है अपने देशवासियों से कि नई गाड़ी को घर लाने के बाद उसकी मैनुअल कोई नहीं पढ़ता। सबसे पहले हम उसको लेकर जाते हैं एक मंदिर गुरुद्वारा और फिर हम सोचते हैं बाद में देखेंगे, और वो बाद में वाला मोमेंट कभी आता ही नहीं है, ठीक है। उसके बाद हमारी गाड़ी डेली यूज़ में लग जाती है। मैनुअल गाड़ी की कभी कोई नहीं पढ़ता। मेरी एक आदत है, अगर मुझे कोई भी नई चीज़ खरीदनी होती है ना, मैं कोशिश करता हूँ उसकी मैनुअल मुझे पहले मिल जाए, ताकि कुछ चीज़ें मैं थोड़ा बहुत बेसिक समझ सकूँ। इवन हैरियर और डोमिनार लेने से पहले मैंने उनकी मैनुअल्स डाउनलोड करी थी। इस गाड़ी के टाइम पे of course I was not educated well enough कि मैं गाड़ी को समझ पाऊँ, मेंटेन कर पाऊँ अच्छी तरह से, लेकिन उसके बावजूद इस गाड़ी ने मुझे कभी ज़्यादा दुखी नहीं किया। एक गाड़ी की Maintenance में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है उसकी टाइमली सर्विसिंग का, यानी जिस समय पर कंपनी ने बताया है कि आपको इस गाड़ी की सर्विस कर देनी चाहिए, उसके आसपास आप उस गाड़ी की सर्विस करवा लें। मैं आसपास क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो जब तक तो वारंटी आपकी है तब तक तो आपको जो टाइम बताया गया है दस हज़ार किलोमीटर या पंद्रह हज़ार किलोमीटर आपको सर्विसिंग उसके अंदर ही करानी चाहिए, यानी दस से पंद्रह मैक्सिमम। लेकिन जब आपकी गाड़ी की वारंटी खत्म हो जाए तो मैं आपको जेन्युइनली बताता हूँ ये बात, this is not to discourage anyone, but गाड़ियाँ ना आमतौर पर एक दो तीन चार हज़ार किलोमीटर ऊपर चल जाती हैं। बाकी ये गाड़ी टू गाड़ी डिपेंड करता है, आपकी Maintenance पर डिपेंड करता है एंड इंजन के साइज़ पर डिपेंड करता है। जितना बड़ा इंजन होगा ना वो थोड़ा बहुत और ज़्यादा झेल लेगा उस चीज़ को, जितना इंजन छोटा होगा उसको आप उतना ज़्यादा नहीं खींच पाओगे, राइट। तो I am not saying Maintenance मत करवाओ, बट अगर आपकी सर्विस ग्यारह हज़ार, अगर आपकी सर्विस दस हज़ार पे होती है और आप एक डीजल कार चलाते हो तो ग्यारह बारह हज़ार से उसको कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन डिपेंड्स कि आप गाड़ी को चलाते कैसे हो, क्योंकि आरपीएम डिसाइड करता है इंजन ऑयल कब चेंज होना है, किलोमीटर डिसाइड नहीं करते। ये बात ना बहुत ज़्यादा डिटेल में अगर हमने करनी है तो मैंने Maintenance को लेकर कुछ वीडियोस पहले ही बना रखे हैं। आप Spare Wheel Maintenance अगर आप सर्च करेंगे तो आपको वो वीडियोस चैनल के ऊपर दिख जाएंगे। बहुत पुराने वीडियोस हैं, बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं है, लेकिन आपको काफ़ी सारे पॉइंट्स उसमें सीखने को मिल सकते हैं। And coming to this car, I have learned one thing कि अगर आपकी गाड़ी में किसी तरह की दिक्कत आ जाती है और आप सोचते हो आप उसको बाद में ठीक कराओगे, तो वो आप अपना नुकसान कर रहे हो मोस्ट ऑफ द टाइम. बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता है कि फॉल्ट को बाद में सही कराने में आपको कोई बेनिफिट होता है, अदरवाइज यूजुअली क्या होता है, लेट सपोज आपने सोचा कि आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है जिसको ठीक होने में दस हज़ार रुपये लग रहा है, है ना, आप सोच रहे हो उसको बाद में ठीक करा लोगे, तो दो चीज़ें होंगी। या तो आप अगर बाद में कराते हो ठीक, जैसे छः महीने बाद, एक साल के बाद, तो या तो आपका बराबर पैसा लगेगा दस हज़ार, लेकिन उस केस में आपने दस हज़ार तो तब भी खर्चना ही था, पहले भी खर्चना था, बाद में भी खर्चना था, लेकिन आपने एक साल या छः महीने या चार महीने उस प्रॉब्लम के साथ निकाले, तो क्यों सह रहे हो अननेसेसरीली अगर आपने पैसा भरना ही है। और दूसरे केस में क्या होगा कि वो दस हज़ार बढ़ के बारह हज़ार या चौदह हज़ार हो जाएगा, क्योंकि चीज़ें भी धीरे धीरे एक्सपेंसिव होती जा रही हैं, पार्ट्स एक्सपेंसिव होते जा रहे हैं, एंड समटाइम्स एक चीज़ के ऊपर डिपेंड होकर दूसरी चीज़ ख़राब होना शुरू हो जाती है। बड़ा सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ। लेट सपोज आपकी गाड़ी का कैम्बर ख़राब हो गया, टायर का होता है, अगले टायर की आपकी अलाइनमेंट ख़राब हो गई। अब आप सोच रहे हो हज़ार रुपया बचाने के लिए कि अलाइनमेंट बैलेंसिंग में बाद में करवा लेता हूँ, अभी क्या ज़रूरत है, ठीक है। और आपका टाइम भी आपको लगता है टाइम भी बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मेरे को, तो आपने एक महीना निकाल दिया, चार महीने निकाल दिए, छः महीने निकाल दिए, डिपेंड करता है आपकी गाड़ी कितनी चलती है। बट उस अलाइनमेंट बैलेंसिंग की वजह से, वो हज़ार रुपये की वजह से ना आपका टायर ख़राब होना शुरू हो जाएगा और इवेंचुअली आपको पाँच हज़ार का, छः हज़ार का नया टायर लगवाना पड़ेगा। तो इस तरह से आपका छोटा एक्सपेंस बड़े एक्सपेंस को अट्रैक्ट कर लेता है। एंड मेरे को लगता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ना इस चीज़ को समझते नहीं हैं। मैंने भी ये चीज़ बहुत मुश्किल से सीखी है और बहुत दिक्कतों का सामना करने के बाद सीखी है। दिक्कतें मैं Maintenance टर्म्स में नहीं कर रहा, इस गाड़ी ने मुझे कभी ज़्यादा परेशान नहीं किया, लेकिन छोटी छोटी चीज़ों को मैं टालता रहता था कि बाद में करवा लेंगे, बाद में करवा लेंगे, और वो चीज़ें बड़ी हो जाती थी। तो that is something जो मैं चाहता हूँ लोग समझें। आपकी गाड़ी में दिक्कत आती है कंपनी में या बाहर, अगर आपको कोई अच्छा मैकेनिक पता है उसको जल्दी से जल्दी रेक्टिफाई करवाएं। अब बात कर लें कुछ मेजर चीज़ों की जो टाटा की गाड़ियों में आपको रेगुलर देखने को मिलती है, एंड क्या वो चीज़ें मुझे फेस करनी पड़ी या नहीं, उन चीज़ों की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा ब्रेकिंग की। कुछ लोग कहते हैं टाटा की गाड़ियों की ब्रेकिंग अच्छी नहीं होती है, स्पॉन्जी होती है और ओवर the time ख़राब हो जाती है। तो ऑनेस्टली स्पीकिंग 2,70,000 किलोमीटर के अंदर मुझे कभी ब्रेकिंग में कोई इशू महसूस नहीं हुआ। इनफैक्ट अगली ब्रेकिंग मेरी हमेशा से काफ़ी ज़्यादा शानदार रही। पिछली ब्रेक्स को मैं कभी मेंटेन नहीं कराता because those are drum brakes and वो मेरी ऐसी है कि अगर मैं चलती गाड़ी में हैंड ब्रेक लगा दूंगा तो गाड़ी की स्पीड शायद कम भी ना हो। तो अगेन बात आ जाती है Maintenance के ऊपर, क्योंकि पिछली गाड़ी का हब खोलना पड़ता है, लंबा काम है, तो मैं उसको कभी करवाता ही नहीं हूँ। But on the other hand इस गाड़ी को मैं ज़्यादा चलाता नहीं हूँ। ये गाड़ी का काम हैरियर लेने के बाद से सिर्फ सिलेंडर आने का रह गया है या मार्केट में छोटा मोटा घूमने फिरने का रह गया है। ये गाड़ी शहर से बाहर नहीं जाती है, तो that is one reason कि मैं उस ब्रेक को अवॉइड कर रहा हूँ। अगर ये गाड़ी शहर से बाहर जाती तो मेरे लिए वो ब्रेक भी उतनी ही ज़रूरी होती जितनी फ्रंट ब्रेक ज़रूरी है। दूसरी आ जाती है सस्पेंशन की प्रॉब्लम। कुछ लोग कहते हैं कि टाटा की गाड़ियाँ भारी होती हैं तो क्या उसकी वजह से सस्पेंशन पे इशू पड़ता है? एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग ये सबसे फालतू बात है जो मैंने कभी सुनी हो। स्प्रिंग के ऊपर वेट से इशू ज़रूर होता है, लेकिन कंपनी स्प्रिंग भी आपको उस हिसाब का देगी ना भाई साहब। कुछ नो कुछ कुछ डीलर्स खासकर मारुति कंपनी में ये चीज़ बोलते हैं कि वो भारी गाड़ी है तो लोहे का प्रॉब्लम आता है, सस्पेंशन जल्दी ख़राब होता है, टायर जल्दी घिसते हैं। मतलब कितनी फालतू बात है यार। इस हिसाब से तो यार सच में फॉर्च्यूनर वाला ना हर तीसरे महीने टायर बदलता है क्योंकि उसकी गाड़ी पच्चीस सौ किलो की है।
तो this does not makes any sense. ये सब फालतू की बातें हैं, इन चीज़ों को हमेशा अवॉइड करना चाहिए। हाँ, सस्पेंशन के इश्यूज आ जाएंगे अगर आप इस गाड़ी को बहुत ज़्यादा उबड़ खाबड़ रस्तों पे तेज स्पीड में चलाओगे तो। मैंने चलाया भी है, उसके बावजूद मेरे को आज तक कभी सस्पेंशन का कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं आया। इसके सस्पेंशन अभी तक ठीक है, जो मेन अंदर के शॉकर होते हैं वो ठीक है। इस गाड़ी के स्प्रिंग्स अब चेंज होने वाले हैं क्योंकि ओवर द टाइम ना स्प्रिंग्स की जो एक टेंसाइल स्ट्रेंथ आई थिंक कहते हैं वो ख़राब हो जाती है, कम हो जाती है, तो वो इसके चेंज होने वाले हैं। लेकिन वो खर्चा भी चारों शॉकर्स का मिला के आई थिंक कोई बारह पंद्रह हज़ार का है। I am not so sure about it, but again बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है उस चीज़ को लेकर। इसके बाद आ जाता है electronic problems. And yes, Tata की गाड़ियों में बहुत सारे लोग बताते हैं इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम्स आती हैं, तो क्या मुझे कभी वो प्रॉब्लम्स आई? ऑनेस्टली स्पीकिंग मुझे इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम इस गाड़ी में कभी भी नहीं है, टचवुड ना ही कभी आए। एक बार ज़रूर हुई थी एक चीज़ कि मैंने फॉग लैम्प लगवाए थे किसी लोकल दुकान से। मैं क्यों अपने वीडियोज़ में बताता हूँ अच्छा मैकेनिक ढूंढ लो, टाटा रखनी है तो। तो मैंने एक लोकल मैकेनिक से लगवा ली। अगेन मेरी गलती है, मैं कंपनी से भी लगवा सकता था, बट then कॉस्टिंग की वजह से, क्योंकि मेरे दिमाग में बैठा था टाटा की गाड़ी है, इस पर इतना पैसा क्यों लगाना है, कॉस्टिंग की वजह से मैंने वो चीज़ बाहर से लगवाई एंड उसकी वायरिंग ने एक समय में आग पकड़ ली। लेकिन उस वजह से कभी मुझे पर्सनली स्पीकिंग कभी कोई मेजर इशू नहीं आया, कभी गाड़ी के अंदर बाकी किसी चीज़ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। बहुत सिंपल सा एक आधी जगह पर उसकी तार के जलने का निशान है, टचवुड बच गया मैं उस चीज़ से। मैंने जब वो हुआ, जब इंसिडेंट हुआ तो मैं एक टनल से निकल रहा था, मैंने धुआं महसूस किया, मैंने गाड़ी को रोका, बॉनट खोला और उस तार को जलती हुई को पकड़ के हाथ से बाहर निकाल दिया, मतलब जहाँ से वो नहीं जल रही थी ऑफकोर्स। तो उस वजह से मेरी गाड़ी में और कोई मेजर नुकसान कभी नहीं आया। एंड इलेक्ट्रिकली पॉइंट इसकी कंपनियाँ अपनी गाड़ी को सही करके भेजती है। आप एक बार गाड़ी लेते समय गाड़ी की टेस्टिंग कर लिया करो, सारे स्विचेस चला के देख लिया करो, सब काम कर रहा है या नहीं कर रहा। एंड उसके बाद मोस्ट ऑफ द टाइम ना आपको कोई इशू आता नहीं है। इशू आपको तब आता है जब आप गाड़ी में कोई ना कोई पंगा लेते हो, ठीक है। तो that is something. And चौथी चीज़ इंजन के बारे में, टाटा के इंजन तो बहुत अनरिलायबल हैं गाइस। एंड ये तो चलो तुक्के से चल गई, वरना गाड़ियाँ तो टाटा की कबाड़ होती हैं ऐसा लोग कहते हैं, ऐसा नहीं है। uh, बहुत लोगों को ये भी लगता है कि मेरे पास ना इसमें क्वाड्राजेट इंजन है, क्योंकि कुछ लोग ना मुझे कह देते हैं देखकर कि या this is the power of Quadrajet engine. इस गाड़ी में TDI engine है, टाटा का अपना वाला, जो इंडिका में आता था 1405 सीसी का, एंड इसके अंदर है टर्बो वेरिएंट। तो मेरी अंडरस्टैंडिंग है जब तक ये वाला फेसलिफ्ट आया था ना विस्टा का, इससे पहले भी एक विस्टा आती थी जिसकी लाइट थोड़ी डिफरेंट थी, जब तक ये वाला फेसलिफ्ट आया था टाटा ने अपने TDI को काफ़ी रिफाइन कर लिया था। जो उसकी किरकिर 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 वाली साउंड है, एक ट्रेडिशनल साउंड है जो उसकी सिग्नेचर साउंड मैं कहूँगा, वो तो इसके अंदर भी है। लेकिन बाकी इश्यूज इस इंजन में कभी नहीं आए। 2,70,000 पे ये इंजन अभी भी सील्ड है, इसमें कभी कोई काम नहीं हुआ। इसका एक बार हेड का काम हुआ था, वो मैंने आपको आई थिंक इससे पिछले वीडियो के अंदर बताया था। लेकिन हेड के काम होने को और इंजन के काम होने में बहुत फ़र्क होता है, राइट। अभी दिखाऊंगा आपको वो चीज़। तो टचवुड इंजन से कभी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं रही। एंड इसका इंजन ऐसा है, अगर मैं आपको बात करूँ बुढ़ापा कितना झेलता ही है, मतलब झेलाती है ये गाड़ी। एंड अगर मैं इंजन की ही बात करूँ इस TDI engine के बारे में, तो ये इंजन मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। बहुत से लोग टाटा के अपने इंजन को गालियाँ देते हैं बिकॉज ये इंजन यस एक छोटे कमर्शियल ट्रक से डिराइव किया गया था, तो थोड़ी सी इसकी आवाज़ भी उस तरह की है। और ये चीज़ मैं मानता भी हूँ कि इसकी वजह से इसका नाम पड़ रखा है कि ये ट्रक वाले इंजन होते हैं गाड़ियों के अंदर। लेकिन this is a very reliable engine, बहुत सिंपल इंजन है ये, मैकेनिकल इंजन है सारा का सारा। यानी कोई इशू आता है तो बहुत ही मतलब एक सिंपल स्किल्ड मैकेनिक इसको ठीक कर सकता है। ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स इस इंजन के अंदर नहीं है। एंड एक ऐसा इंजन है जो मल्टीपल मेजर, मल्टीपल तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन एक आधी बार आप इसमें मेजर सर्विस भी स्किप कर सकते हो। मैंने करी है ये चीज़, आपको थोड़ी देर में प्रैक्टिकली वो चीज़ दिखाऊंगा मैं। तो इंजन वाइज भी मुझे पर्सनली कभी इस गाड़ी से कोई इशू नहीं आया। इशू उन लोगों को आता है जो समझते हैं कि टाटा की गाड़ियाँ सस्ती होती हैं, उनको ज़्यादा Maintenance नहीं चाहिए, तो let's just skip the maintenance, right. And पांचवी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट, जो चुचू चुचू की साउंड आती है टाटा की गाड़ियों से, उसका इशू कभी मुझे रहा या नहीं रहा, तो वो इशू मुझे ज़रूर आया। एंड वो इशू रहा मेरे गाड़ी में तकरीबन कोई बीस पच्चीस हज़ार किलोमीटर। उसके साथ मैंने जीना सीख लिया था। बट वो इशू आया कैसे, एक मेरे बहुत ही बेवकूफ़ दोस्त ने इस गाड़ी को एक बार पानी के अंदर घुसा दिया था एंड पानी इस जगह पे आ गया था। I am lucky कि वो पानी इंजन में कभी नहीं गया। ये गुड़गांव की बात है, एक सड़क पे पानी बहुत ज़्यादा था, सड़क बहुत नीची थी और वो गाड़ी को ले गया। वो नया बंदा था, कहता गगन गाड़ी के तो बहुत मज़े हैं, ये गाड़ी पानी में घुस जाती है और पानी में बंदा गीला भी नहीं होता। तो जब मैंने बाद में देखा पानी यहाँ यहाँ तक आ रखा है, तो एक बार तो मैं समझ गया कि इसको कोई इशू आ सकता है। एंड I think दो तीन महीनों के बाद उसका चुचू चुचू शुरू हो गया। मतलब I will blame that thing only, क्योंकि ग्रीसिंग खराब हो जाती है पानी में जाने से और चुचू चुचू आपकी गाड़ी की शुरू हो जाती है। बीस पच्चीस हज़ार किलोमीटर तक वो आवाज़ रही। उसके बाद जाके मुझे एक बंदा मिला जिसने उस आवाज़ को ठीक कर दिया और अब वो आवाज़ बहुत रेयरली सर्दियों के मौसम में कभी कभी आती है, जब फॉग वाला ज़्यादा मौसम होता है, जब मॉइस्चर ज़्यादा होता है। अदरवाइज़ वो आवाज़ गाड़ी से कभी नहीं आती। वो आवाज़ ठीक कैसे हुई, बहुत सारे लोगों को ये बात नहीं पता। बहुत से लोग क्या करते हैं, टाटा की जब चूचू चू जो आवाज़ आती है ना, तो वो चूचू चूचू वाली बेल्ट चेंज कर देते हैं। यानी जो एसी के आसपास की बेल्ट होगी ना, एसी की और एक अल्टरनेटर की बेल्ट होती है, वो उसको चेंज कर देते हैं। जो मैंने उस बंदे से देखा, उसमें उसने मेरी गाड़ी को कैसे ठीक किया था, उसने कहा कि सिर्फ बेल्ट से बात नहीं बनेगी, आप इसका ना अल्टरनेटर का एक पुली आता है वो भी चेंज करवा लो। तो वहाँ एक पुली था, मैंने उसको पूछा, उस I think set होता है शायद तीन पुलिस का, I don't not remember exactly. तो मैंने उस जो भी अल्टरनेटर से रिलेटेड, यानी जो जहाँ जहाँ अल्टरनेटर की बेल्ट घूम रही है ना, जितने भी पुलिस थे उसके अंदर जिसके ऊपर बेल्ट घूमती है, वो सर्कल वाले जो होते हैं, वो सारे मैंने चेंज करवा दिए थे। एंड that's how ये आवाज़ गाड़ी की ख़त्म हुई। और उसके बाद वो आवाज़ मतलब वो इतनी कम आती है अब कि मैं उसको कोई इशू नहीं मानता। जैसे अब सर्दियाँ आने वाली हैं ना, अभी नवंबर का महीना चल रहा है, सर्दियाँ आएंगी एंड जनवरी, एक दिसंबर एक जनवरी में जो मेजर ठंड होती है अमृतसर में वो रहती है। अगर इसकी आवाज़ आएगी तो हार्डली, अगर मैं इसको रोज़ यूज़ कर रहा हूँ ना साठ दिन, तो दस बार आवाज़ आ जाएगी इस गाड़ी की। That is how refined I will call this method. ये जो आप पुली रिप्लेसमेंट के बाद आवाज़ इतनी कम हो जाती है एंड फिर पूरे साल इसकी आवाज़ नहीं आती। हाँ, एक कभी बरसात में अगर ज़्यादा पानी में घुसा दो तो इसकी आवाज़ आ जाती है। उसका रीज़न ये है कि मेरी गाड़ी के अंदर ना फेंडर लाइनिंग नहीं है। फेंडर लाइनिंग होती है यहाँ का एरिया। तो क्योंकि अब हम गाड़ी के ऊपर आ रखे हैं बात करने के लिए, तो एक बार गाड़ी को प्रैक्टिकली देखते हैं। So this is it guys, my Indica Vista, and let's take a 360। This is the back side, फ्रॉम द लेफ्ट थोड़ा सा जंगल वाले एरिया में हूँ मैं वैसे तो but I hope we can do it. तो this is the left side and you can see थोड़ा सा रनिंग बोर्ड मेरा लग रखा है नीचे से, बट अपार्ट फ्रॉम दैट कोई ज़्यादा एक छोटा मोटा, चलो ये खैर। And this is the front bumper मेरी गाड़ी का, you can see it from here. I hope गाड़ी बहुत ऑकवर्ड उसमें नहीं लगी हुई पोजीशन में, क्योंकि ना अगर मैं उस तरफ लगा दूंगा तो धूप बहुत ज़्यादा पड़ेगी, गाड़ी का फेस बहुत ज़्यादा चमकेगा तो क्लियरली दिखेगा नहीं। This is what the car looks like. And uh, जो सबसे ज़्यादा फिजिकल डैमेज है ना मेरी गाड़ी पे, वो बाहर की तरफ से बम्पर पर ही है, क्योंकि ऐसा नहीं मैं मारता रहता हूँ, बस ये जो पर्टिकुलर साइड है इसकी डैमेज, उसका रीज़न ये है कि मेरे को गाड़ी ना बहुत साथ में दीवार के लगाने की आदत है, एंड उसी वजह से यू कैन सी यहाँ पर ही आपको स्क्रैचेस मिलेंगे, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा दीवार में घुसा के गाड़ी लगाता हूँ अपनी। एक्चुअली अब अब तो मैं थोड़ा ठीक से लगा लेता हूँ, ये बहुत पुराना ऐसे चलता जा रहा है मेरा स्टार्टिंग से। इस तरफ पे आपको ये चीज़ नहीं दिखेगी क्योंकि इस तरफ लगाने में कभी कोई इशू नहीं आता। वहाँ से मैं मैं लिटरली बहुत ज़्यादा क्लोज लगाता हूँ गाड़ी अपनी, बहुत ज़्यादा क्लोज। मतलब आपको शायद लग रहा होगा कि मैं एक एवरेज ड्राइवर हूँ और एक फुट दूर लगाने के लिए गाड़ी ठोक रहा हूँ। मैं गाड़ी इतनी क्लोज लगाता हूँ कि जब ये शीशा बंद होता है ना ऐसे, तो पूरी गाड़ी यू कैन सी ऑलमोस्ट एक लाइन में आ जाती है। शीशे से आधा सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर समटाइम्स दीवार दूर होती है। तो इतने क्लोज की मैं बात कर रहा हूँ इस समय। And let's open the engine bay, लेकिन इंजन बे से पहले एक बार अंदर का देख लेते हैं। ज़्यादा कोई मैं टूर पे नहीं जाऊंगा इसके। तो this is what the car looks like after eleven years. अंदर से दरवाजे की कंडीशन, इट्स कूल एक्चुअली, सही है मतलब ये सारा का सारा। ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हो ये सारी ओरिजिनल है, ठीक है। जो रबड़ की बिल्डिंग है ये भी आज तक ख़राब नहीं हुई है। यहाँ से भी ये सारी की सारी ऑलमोस्ट ठीक ही है। यहाँ से यू कैन सी थोड़ी सी रगड़ रखी है, लेकिन अब इतना तो होगा ना भैया। और नीचे से यहाँ पे ये ख़राब ही है, ठीक है। जहाँ पे सबसे ज़्यादा पैर लगता है बंदे का वहाँ से ये ख़राब है, but I am not sure ये पीछे से भी ऐसी है कि नहीं, तो एक बार देख लेते हैं। ये हैंडल मेरा थोड़ा सा अटकता है, ये एक बार में नहीं खुलता, इसको ज़ोर से खींचना पड़ता है ऐसे। तो देखो पीछे से रबड़ बिल्डिंग ऑलमोस्ट सारी की सारी ठीक है, इट इज़ ऑल गुड। यहाँ से अगेन जहाँ से बंदा बैठता है थोड़ा बहुत लगता है, वहाँ से ख़राब हो रखी है। On the other hand door side से तो सारी की सारी ही ठीक है, it is all fine. And नीचे से भी ठीक है पिछले वाली तो। <laughs> ये चीज़ आपको टाटा कार में करने का मज़ा आता है, वहाँ तक आवाज़ गूंज रही है वहाँ दीवार पे ऊपर से। तो let's just sit inside and you can see the hinges, they are all in very good condition after all these years. ये पता नहीं क्या ऐसा होता है या मेरी गाड़ी में ऐसा है, इसको जाने देते हैं फिलहाल, मतलब मुझे पता नहीं इसके बारे में, क्योंकि टाटा फिट एंड फिनिश के लिए तो फेमस है ही, you can see this part. लेकिन ये फिट एंड फिनिश का इशू नहीं है बेसिकली। मैंने इसका डैशबोर्ड ना गाड़ी का अपने आप घर में भी खोल रखा है एक बार, तो हो सकता है ये मुझसे ही फिट ना हुआ हो। इसको कर लेते हैं अब बंद।
And this is the dashboard guys यहाँ मेरा फ़ोन रखा हुआ है, ये लॉक हो गया स्टीयरिंग व्हील अभी इस समय। चलो स्टीयरिंग व्हील घुमाने में मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं है इस समय राइट एसी वेंट्स अगर आप देखोगे ओवर द टाइम थोड़े से ये गंदे हो गए हैं। उसका रीज़न ये है कि मैंने उनको निकाल कर धो लेता हूँ। अब आप कहोगे ऐसा कैसे हो सकता है, तो ये ऐसे निकल जाते हैं। ओवर द टाइम ना ये थोड़े से लूज कर दिया मैंने खुद ही। लेकिन अगर ये बैठे हुए हैं ना तो ये कुछ नहीं कहेंगे आपको, ईजिली काम करते रहेंगे। और आप जितनी जितनी मर्जी स्पीड पे ले जाओ, ये कभी अपने आप बाहर नहीं आएगा। इसको आप खींचोगे ये तभी बाहर आएगा, ठीक है। तो ये मैं धो दिया करता था इसलिए थोड़े ख़राब हो गए हैं, अदरवाइज ये सही थे पहले। एंड सिमिलरली डैशबोर्ड का जो कलर है ना, ये भी थोड़ा सा फेड हो गया है सिर्फ इस वजह से क्योंकि इसको मैंने एक बार घर में साबुन से धो दिया था। मेरे को लगा था इसको मैं धोऊंगा तो ये अच्छा हो जाएगा, लेकिन ये खराब हो गया। But I was new back then. इसके अलावा The Maintenance is too easy. एक बार गाड़ी की ना चाबी लगा लेते हैं और आपको दिखा देता हूँ इसकी रीडिंग। तो लुक एट दिस, 270, 169। तो रिसेंटली ही इसने 270 क्रॉस किया, लेकिन मैंने स्टिकर थोड़ा सा पहले लगा लिया था क्योंकि मुझे पता था 270 तो जानी जानी है ये गाड़ी, राइट। एंड एक बार गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो क्लच दबाकर सिर्फ इतने में ही गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। एंड राइट now आपको हल्की सी चू चू की आवाज़ आ रही होगी, उसका रीज़न ये है कि थोड़ा थोड़ा मौसम ठंडा होता जा रहा है। गाड़ी के ना माउंट्स पुराने हो गए हैं, जो ए बी सी माउंट्स होते हैं इंजन वाले ना, अगर वो चेंज हो गई आवाज़ खत्म हो जाएगी। मैंने मल्टीपल टाइम्स करवा रखे हैं चेंज, लेकिन अब क्योंकि गाड़ी बूढ़ी हो गई है तो हम इसकी ज़्यादा हम टेंशन नहीं लेते। And there are no lights, alternator वाली लाइट चलती है, लेकिन हल्की सी जब गाड़ी चलनी शुरू हो जाती है ना, उसके बाद बैटरी चार्ज होनी शुरू हो जाती है। तो this is a very slight problem जो मुझे अब आनी शुरू हुई है आफ्टर 250 आई गेस। लेकिन इससे कभी बैटरी का कोई इशू नहीं पड़ा मुझे, मतलब बैटरी गाड़ी की हमेशा से चलती है। एंड यू हैव सीन कि आधे ही सेल्फ ही ऑलमोस्ट बैटरी स्टार्ट हो जाती है, कार स्टार्ट हो जाती है, तो it's in good condition. Steering wheel पे अगर आपको मैं मार्क्स दिखाऊँ ना, तो ये देखो, एक चली हुई गाड़ी की पहचान होती है। देखो गाड़ी स्टीयरिंग कितना घिस गया है यहाँ से। लेकिन अगर यही चीज़ आपको ऑन दी अदर हैंड में दिखाऊँ, मतलब दोनों तरफ पे ऐसा है, अगर मैं इसके नीचे आपको दिखाऊँ तो यू कैन सी शायद आपको थोड़ा सा दिख जाए कि अभी भी यहाँ पे स्टीयरिंग का जो डिज़ाइन होता है ना, ऐसा वाला पैटर्न, वो अंदर से आपको थोड़ा सा दिख जाएगा। तो यही कुछ पहचान होती है चली हुई ज़्यादा गाड़ी की। इसके अलावा जो पैडल्स होते हैं यूजली उनकी रबड़ घिस जाती है, इसकी ये रबड़ गायब हो गई है, ये रबड़ काफ़ी घिस चुकी है। ये रबड़ आई थिंक मैंने न्यू लगवाई थी, पता नहीं कब, मुझे याद नहीं, पर ये मतलब this is not the original one, ठीक है। इसके अलावा ऐसे मेजर कोई गाड़ी के अंदर मेरे को नहीं लगता कुछ बताने वाली बात है, कुछ छुपाने वाली बात भी है। इसको ना खोलना बहुत आसान है, इसको अगर जोर से खींचूंगा ना तो ये ऐसे ही निकल जाता है बाहर। This is why I say this car is very easy to maintain. You can see like this. And इसको कर देते हैं बंद। यहाँ से ये दो नट मुझे खोलने हैं तो ये सारा पैनल आ जाएगा, और ये जो नीचे वाला पार्ट है ना, ये भी ऐसे ही निकल जाता है, राइट। इसको लगा भी देते हैं हम ऐसे ही, ये नीचे से लग गया और ये लग गया है ऊपर से फिट, और कोई आवाज़ नहीं आएगी इसकी।
मतलब ज़ीरो, ये एकदम फिट हो चुका है पैनल अपना अपनी जगह पे, ठीक है। तो ऐसी छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें हैं। डैशबोर्ड की अगर मैं ग्लो बॉक्स की बात करूँ तो ग्लो बॉक्स भी इस गाड़ी का सही है। उस ज़माने में सॉफ्ट इफेक्ट नहीं आता था टाटा की गाड़ियों में, लेकिन ग्लो बॉक्स गाड़ी का मैसिव है। कोरोना की यादें पड़ी हुई हैं। एंड ऑनेस्टली बता रहा हूँ, जब ये गाड़ी चलती है इस गाड़ी में इसके अलावा कोई आवाज़ नहीं आती, ये टूट रखा है इसका। इसके अलावा इस गाड़ी के इंटीरियर से कोई आवाज़ नहीं आती। एक माउंटिंग की कई बार आती है, बल्कि वो बहुत रेयर है। This is the gear after all the maintenance, it is like this, मक्खन गियर है ये। एंड ये इतना छोटा है इसलिए बिकॉज फुल साइज का शिफ्टर नहीं मिला था, तो मैंने शॉर्ट लगवा दिया था जब मुझे गियर का काम करवाना था मैंने एक बार। गियर का भी कोई ज़्यादा काम नहीं हो रखा है, जो जनरल Maintenance होती है उसकी बात कर रहा हूँ मैं। और राइट, इसका ये जो बूट का कवर है ये गुम गया है इसका अब। एंड ये जो आप पार्ट देख रहे हो ना, ये ओरिजिनली इस कलर का होता है। ये मैंने उत-, ये मैंने घर में उतार के ही इसको पेंट किया है सारे को। दिस इज ऑल ब्लैक। ये ब्लैक नहीं होता Indica Vista स्टॉक में, ये इस कलर का होता है। यही कलर यहाँ तक कैरी फॉरवर्ड किया होता है इन्होंने इस वाले मॉडल में, ये वाला प्लास्टिक जो ऊपर वाला देख रहे हो। सो ये मैंने घर में ही पेंट कर रखा है। एंड इसके अलावा अगर आप यहाँ देखोगे, ये जो नीचे रिंग है, आई थिंक इस पर सिल्वर पेंट मारा है मैंने, बट मुझे याद नहीं है इस चीज़ के बारे में, जो ये आपको दिख रहा होगा। तो ये कुछ चीज़ें मैंने घर में करी थी अपनी गाड़ी को लेकर। अब एंड यस, अच्छा लगता है मुझे करना। ये स्टेरियो भी मैंने इसमें अपने आप लगाया था, पहले हमारे पास दूसरा स्टेरियो लगा हुआ था, मैं अपने आप कर लेता हूँ इस गाड़ी का ये सारा काम ना। स्पीकर इस गाड़ी में मैंने अपने आप इंस्टॉल करे हैं। पावर विंडो जो आप देख रहे हो फ्रंट पे जो लगी हुई है, वायरिंग मैं मैकेनिक से करवा के लाया था, इलेक्ट्रिशियन से, लेकिन ये विंडोज इंस्टॉल मैंने अपने आप करी थी। एंड ये विंडो है भी एक तरह की ऑटोमेटिकली। देखो मैं यहाँ पे इसको खींच के छोड़ दूंगा, ये मेरा हाथ है और वो विंडो ऊपर हो गई अपने आप। तो these are automatic auto up down windows for, for both the sides. And इसके अलावा अगर मैं इसको खोल कर लॉक कर देता हूँ ना, गाड़ी को बंद कर दिया मैंने, देखो बाहर की एक्सेसरी का क्या फ़ायदा होता है, कई बार आपको एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है। अब इसको लॉक कर देते हैं तो ये अपने आप बंद हो जाती है, ठीक है, नाइस। इसको खोल देते हैं एंड uh, चलते हैं इंजन बे की तरफ। ये थोड़ी सी बिल्डिंग ना यहाँ से रबड़ वाली अब थोड़ी सी टाइट हो गई ओवर द ईयर्स, वरना ये इसके ऊपर होती है। You can see this thing, but this is a very minor thing honestly. सब कुछ इस गाड़ी का भी ओके है, except, except the bumper part. And let's open it. भाई साहब टाटा और उसका भारी लोहा, एक मिनट इसको पकड़ के थोड़ा सा ये लगा लेते हैं। Right guys, this is the engine bay. जैसा था ना मैंने घर में धोया ना कुछ किया, मैं आपके पास को ऐसे ही ले आया हूँ। एंड कुछ चीज़ें आपको दिखाता हूँ यहाँ पे।
This is the upper part. इसका जो ये होता है cloth, whatever you call it, lining अब तक ठीक है, थोड़ी सी यहाँ से ख़राब हो रखी है। एंड ये आई थिंक तब ख़राब हुई थी जब मैंने आपको बताया था गाड़ी में एक बार हल्की सी आग लग गई थी, तो वो आग का निशान आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। दिस इज़ दैट निशान आपको यहाँ पे दिख रहा होगा वायरिंग का, फॉग लाइट वाली, हल्का सा स्पार्क हुआ था, यहाँ से मैंने तार पकड़ के निकाल दी थी। आई थिंक इसके ऊपर भी निशान था कुछ, I do not remember. So this is the engine, the reliable TDI motor. And बहुत ज़्यादा इस पर ऑयल के मार्क्स नहीं है, यहाँ छोटा मोटा है, लेकिन ये ऑयल लीकेज का नहीं है, ये ऑयल जब डलते समय जो हो जाता है ना काम, वो वाला है। एंड uh, इसके अलावा ये है इसका प्रेशर पंप, अगर कभी तेल नहीं जा रहा है ना तो यहाँ से करके आप कर सकते हो इंडिका में। इंजन बहुत ज़्यादा पुराना है, ठीक है। यू कैन सी ये वाले निशान, छोटा मोटा पानी से इसको जब धोते हो और जब ये गर्म हो जाती है गाड़ी तो ये निशान जम जाता है। And the air filter, air filter अब देखो मेरी गाड़ी में क्या हो रखा है, एयर फिल्टर का जो आगे का पाइप है ना, ये हाउसिंग कहाँ जा रही है, ये आ रही है इधर कहीं आसपास, तो यहाँ कहीं पर एयर फिल्टर का पाइप आता है और वो टूट रखा है। उसके बावजूद इसका एयर फिल्टर अंदर मिट्टी नहीं जाने देता। It is well designed, it is not crap, ठीक है। ये आपका coolant cover, everything is good actually. यहाँ पे अगर आप कुछ देखोगे ना, ये सेंट्रल लॉकिंग की वायर है, लेकिन हमने सेंट्रल लॉकिंग निकाल रखी थी for some reason. Other than that literally कुछ गाड़ी में वो नहीं है, काम कोई खास भी नहीं हो रखा। सेंट्रल लॉकिंग की वायर है या ये आई थिंक विंडो वाली वायर हो गया, I don't remember exactly. So that is everything. एक चीज़ जो मेरी गाड़ी की ख़राब है वो है ये this pipe and this pipe जो ऊपर पानी देता है वॉशर में। उसका रीज़न क्या है कि गाड़ी का एक एक्सीडेंट हुआ था, छोटा सा कुत्ता आ गया था आगे, तो ये जो डब्बा है जहाँ पानी इकट्ठा होता है ना, ये डब्बा हमारा टूट गया एंड उस वजह से ना पानी इसमें इकट्ठा नहीं होता। जब मैं पानी भरता हूँ ना तो पानी नीचे निकल जाता है, तो इसलिए वाइपर मेरी गाड़ी के ज़्यादा काम नहीं करते खास। Other than that it is all cool. And एक बारी स्मोक टेस्ट कर लेते हैं गाड़ी का। आई एम नॉट सीइंग मेरी गाड़ी तो बहुत ज़्यादा खास होगी, लेकिन uh, मतलब I I feel like it is quite good अभी भी। एसी गाड़ी का बंद है एंड uh, मैं बोलता रहूँगा साथ साथ, लेकिन इसको मैं पीछे रखता हूँ एक बार कैमरा को, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि स्मोक कितना आ रहा है गाड़ी में से, right. So let us just keep it here. Very good. And एक बार मैं यहाँ पे एक्सेलरेटर देता हूँ ना। एक्सेलरेटर देने के दो तरीके होते हैं, अगर आप एकदम से दबा दो किसी भी गाड़ी में तो उसमें आपको थोड़ा बहुत स्मोक मिलेगा। ये पुरानी गाड़ी है, इसमें आपको थोड़ा स्मोक ज़्यादा मिल सकता है। अगर मैं इसको आराम से चलाऊंगा ना, धीरे से दबाऊंगा, तो आप देखना इसमें ज़्यादा स्मोक आपको नहीं दिखाई देगा।
तो this was the complete acceleration. तो complete acceleration and you can see smoke इसमें कितना है गाड़ी में। तो ये गाड़ी इतना ही स्मोक करती है and that is why I feel like कि I have maintain this car good. ठीक है, मैं नहीं कह रहा कि स्मोक इतना, मतलब ये क्या कहते हैं, बहुत कम है, इतना आता है, लेकिन you can see the age of the car, right. So it is quite good. यहाँ से इंजन का प्रेशर चेक किया जाता है दो जगह से, कि यहाँ से एक वो नीचे जहाँ डिपस्टिक होती है, इसको खोलने के लिए मेरे पास प्लास नहीं है, मैं हाथ नहीं गंदे करना चाहता इस समय। जब कोई बंदा इसको देखेगा तो उसको दिखा देंगे। बट इन चीज़ों को और समझने के लिए ना आप मेरा यूज्ड कार परचेज का आई थिंक थर्ड वीडियो देख सकते हो जो इंजन के ऊपर बनाया गया है, मैंने इसी गाड़ी को उसमें यूज़ किया है, तो वहाँ से भी आपको कुछ हिंट्स मिल जाएंगे। And that was the engine bay. इसको कर लेते हैं बंद। सो 270 चला ली है ये गाड़ी 11 साल के अंदर। तो Maintenance के लिए आपको क्या क्या चाहिए होता है? वेल, Maintenance किसी भी गाड़ी की ज़्यादा दिक्कत वाली नहीं होती है अगर आप उसको कंपनी के मैनुअल के हिसाब से करते जाओ। एंड मैंने तो इसको लिटरली बहुत कम मेंटेन किया है। मैंने इसमें सिर्फ समय समय पर इंजन ऑयल में इसका चेंज कराता रहा हूँ, इसका एयर फिल्टर, इसका ऑयल फिल्टर, इसका फ्यूल फिल्टर, ये चार चीज़ें मेरी समय पर चेंज होती रही हैं। लेकिन I think मेरी एक सर्विस ऐसी थी जिसमें 27,000 किलोमीटर का गैप था एंड वो आपको स्क्रीनशॉट इस समय दिख रहा होगा। तब मैं कंपनी से सर्विस करवाता था because गाड़ी वारंटी में थी मेरी। एंड you can see 27,000 kilometre का गैप एक बार इस इंजन ने निकाला है, ठीक है। तो that is something which I feel like कि इस गाड़ी का जो इंजन है it is super reliable. लोग सिर्फ उसकी माँ बहन कर देते हैं अपने आप से, उसको मेंटेन बिल्कुल भी नहीं करते। अदरवाइज इस गाड़ी को जो जो आपको डालना है अगर आप उसको खिलाते रहो ना तो इस गाड़ी में कभी आपको इशू नहीं आएगा। एंड सर्विस कॉस्ट वाइज गाड़ी की सर्विस 2500 से 3500 में हो जाती है। 3500 मैंने एक दो बार करवाई है, 2500 भी मैंने 5-6 बार करवाई है। 3000 was the most common price जो मुझे हर बार देना पड़ा हो कंपनी से बाहर। कंपनी के अंदर डेफिनेटली थोड़ी सी सर्विस महंगी होती है, that goes around I think five fifty five hundred I think, but I am not so sure about it now, क्योंकि बहुत समय से मैं एजेंसी के बाहर से सर्विस करवा रहा हूँ। एक मैं फ्यूल की, चलो मैं लिड तो नहीं खोल रहा इस समय, बट मैं इसमें सिस्टम डी जरूर डालता हूँ जिससे कई बार इंजेक्टर्स मेरे क्लीन हो जाते हैं। एंड बूट स्पेस की बात कर लेते हैं। तो शॉकर मैंने नए लगवाए थे लेकिन अब वो भी थोड़े पुराने होते जा रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा ऊपर खींचना पड़ता है। एंड बूट में मेरे यहाँ पे लकड़ी की ट्रे लगा रखी है सिलेंडर उठाने के लिए, तो <laughs> it is quite thick, proper लकड़ी है नीचे। That is me the spare wheel. And these are original J B L speakers, ये भी मैंने इंस्टॉल खुद से किए हैं। आगे ओरिजिनल पायनियर के स्पीकर है वो भी मैंने खुद से इंस्टॉल किए हैं। तो गाड़ी ये देखो जब ली थी किया था इस पर काम बहुत प्यार से किया था, लेकिन उसके बाद इसको हमने ज़्यादा मेंटेन नहीं किया। देखो यहाँ से थोड़ा बहुत अब ये ना कंबल सा बाहर आ गया, इसका जो लाइनिंग होती है फ्लोर वाली, ये चीज़ boot lining, floor lining, whatever you call it. तो काम है ज़्यादा नहीं, छोटा छोटा है। तारे इसकी पापा निकाल देते हैं मेरे हर बार, अब मैंने लगानी छोड़ दी है, ठीक है। जब सिलेंडर रखते हैं ना पापा तार निकाल देते हैं। You can see ये जो मार्क्स हैं ये सिलेंडर के मार्क्स हैं। तो अब ये हमारा ना वर्क हॉर्स हो गया, इसके बस ढोते रहते हैं हम कुछ ना कुछ इसके अंदर। एंड इस गाड़ी ने हमारा लिटरली बहुत साथ दिया है।
By the way yes lights, मेरी गाड़ी की लाइट्स हमेशा से काफ़ी ज़्यादा अच्छी रही हैं। इन पर वैसे मैंने लेमिनेशन कर दिया ब्लैक वाली, बिकॉज कुछ महान लोगों ने हल्के हल्के स्क्रैचेस डाल दिए थे। लेकिन जो फ्रंट की लाइट्स हैं ना, दीज आर न्यू लाइट्स, ये मैंने आई थिंक पाँच हज़ार किलोमीटर पहले लगवाई हैं। कौन लगवाता है दो पैंसठ पे नई लाइट है, वो भी टाटा की गाड़ी में। But these are original lights from Tata agency and इस वजह से भी ना गाड़ी को चलाने का और ज़्यादा मज़ा आता है। आपको फॉग लैम्प की कभी कमी महसूस नहीं होती अगर आपकी लाइटें अच्छी हो तो। So that was the maintenance tour of my Indica Vista, जिसको मैं पिछले ग्यारह साल से चला रहा हूँ। एंड इससे अगले वीडियो के अंदर हम बात करेंगे मैंने ये सीरीज़ क्यों बनाई। एंड आप लोग सपोर्ट कर सकते हो मुझे हमेशा की तरह इस वीडियो को शेयर करके। एंड मुलाकात करेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए keep liking, sharing, subscribing and supporting. Bye bye. And मेरा मानना है गाड़ी और औरत आपको घर में तब लानी चाहिए जब आप उसको मेंटेन कर सकते हो, नहीं तो जगह जगह लीक करेगी आपकी गाड़ी और जगह जगह आपको ठीक करेगी आपकी औरत।